हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री mohan yadav जी के दो महीने हो गए हैं, यानी 60 दिन हो गए हैं। इनकी 60 उपलब्धियों के बारे में देखेंगे। वैसे तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री mohan yadav जी का कहना है कि हमारी जो सरकार है वो गरीब कल्याण को संकल्पित सरकार है। तो क्या जनता इनके काम कामकाज से खुश है, मध्य प्रदेश सरकार के कामकाज से खुश है, या फिर जो भी है इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हैं, आकलन कर सकते हैं क्या वास्तव में हमने जो भारतीय जनता पार्टी को चुना था और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, नए मुख्यमंत्री mohan yadav जी बने थे, तो उन्होंने क्या निर्णय लिए हैं। ये आपकी मध्य प्रदेश की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिहाज से भी बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है यह वीडियो। और हमारे यदि आप टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं तो इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ आपको हमारी वेबसाइट के सारे पोस्ट एक साथ मिल जाएंगे। ये हमारा फेसबुक पेज है, इसकी भी लिंक मिल जाएगी। ये हमारी वेबसाइट जहाँ स्टडी मटेरियल पोस्ट होते हैं दोस्तों। चलिए तो स्टार्ट करते हैं मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स के टॉपिक के अंतर्गत ये mohan yadav जी के सरकार की उपलब्धियां। देखिए तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो अंत्योदय और विकसित मध्य प्रदेश के लिए 1,45,000 करोड़ से अधिक का लेखा अनुदान बजट पेश किया है। अभी हाल ही में मध्य प्रदेश का जो चार महीने के लिए बजट अप्रैल से जुलाई 2024 के लिए बजट है वो 1,45,000 करोड़ का बजट है और ये विभिन्न योजनाओं के माध्यम से खर्च होगा। वहीं मध्य प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा के दौरान चौवन लाख से अधिक विभिन्न योजनाओं के हितग्राही लाभान्वित हुए हैं। अभी हाल ही में 26 ये जनवरी 2024 तक जो मध्य प्रदेश में ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की विकसित भारत संकल्प यात्रा दौरान हुई थी, उसमें से चौवन लाख से अधिक हितग्राही लाभान्वित हुए हैं। इसका ये मतलब है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 में देश के सबसे स्वच्छ शहर को पुरस्कार लगातार सातवीं बार इंदौर को मिला है। उसी प्रकार मध्य प्रदेश देश का दूसरा स्वच्छतम राज्य और भोपाल स्वच्छतम राजधानी बनी। हम अगले पॉइंट पर बात करेंगे तो mohan yadav जी के कार्यकाल में प्रत्येक जिले में जिला पुलिस बैंड का गठन किया गया है। वहीं ये जो इंदौर में हुकुमचंद मिल है, उनके श्रमिक पहले काम करते थे, ये हुकुमचंद मिल बंद हो गई थी। 4,800 श्रमिक परिवारों को 224 करोड़ की राशि का भुगतान mohan yadav जी की सरकार में हुआ है। वहीं प्रधानमंत्री स्वामित्व योजना के अंतर्गत 1,75,000 लोगों को भू अधिकार पत्र वितरित किए गए हैं। लगभग छप्पन लाख से अधिक हितग्राहियों को दो महीने में 681 करोड़ की सामाजिक सुरक्षा पेंशन राशि का वितरण किया गया है।
वहीं बात करें हम ये तेंदू पत्ता, जो तेंदू पत्ता तोड़ते हैं संग्राहकों को मानदेय तीन हजार प्रति मानक बोरा से बढ़ाकर चार हजार प्रति मानक बोरा कर दिया गया है। इसमें एक हजार रुपए का अतिरिक्त फायदा तेंदू पत्ता तोड़ने वाले संग्राहकों को होगा। वहीं जो नए विधायक चुन के आए हैं मध्य प्रदेश विधानसभा में, उनके लिए नव निर्वाचित सदस्यों के लिए दो दिवसीय प्रबोधन कार्यक्रम एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया गया है इनके कार्यकाल में। तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो होना ही चाहिए। मंत्री परिषद के सदस्यों की नेतृत्व क्षमता विकसित करने के लिए दो दिवसीय लीडरशिप समिट का आयोजन भी किया गया है, जो दूसरे राज्यों के लिए उदाहरण बना है। ये इस प्रकार के आयोजन मध्य प्रदेश में हुए हैं। वहीं महिला सशक्तिकरण की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान के कार्यकाल में शुरू हुई लाडली बहना योजना, इसकी पहली किस्त जो है वो 10 जून 2023 को डाली गई थी। अभी दो महीने में एक करोड़ उनतीस लाख बहनों को खाते में दो माह में तीन हजार एक सौ बावन करोड़ अंतरण किए गए हैं। तो ये बहुत लंबी राशि है। देखिए ये तीन हजार करोड़ रुपए केवल लाडली बहना योजना में गए हैं, जो कि इससे कुछ लोगों को अच्छा लाभ भी मिल रहा है, कुछ है ना। इसमें केवल 20% ही छूटी हैं लाडली बहनाएं जिनको लाभ नहीं मिल रहा है। इस माह मध्य प्रदेश में पैंतालीस लाख नवासी हजार बहनों के खातों में चार सौ पचास रुपए के गैस सिलेंडर रिफिलिंग एक के लिए एक सौ अठारह करोड़ रुपए भी डाले गए हैं। जिसने भी गैस सिलेंडर खरीदे थे उनके लिए चार सौ पचास रुपए में गैस सिलेंडर मिल रहा है मध्य प्रदेश में। ये भी उपलब्धि ये मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की रही है, जो कि अपने अभी mohan yadav जी इनको बाखूबी निभा रहे हैं। ये उन्होंने कहा है कोई भी हितग्राही योजना बंद नहीं होगी। अभी तो उनके ऐसे शब्द हैं, चाहे कुछ हो जाए, ऐसा कहना है। वहीं बात करेंगे अभी हाल ही में माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी खर, खरगोन में आए, खरगोन में नहीं, सॉरी, ये मंडला में आए हुए थे। नहीं दोस्तों, अभी हाल ही में तो ये तो मुझे अभी लेकिन अभी दौरा हुआ था मध्य प्रदेश का, उसमें खरगोन में टंटैया भील विश्वविद्यालय का शुभारंभ नरेंद्र मोदी जी ने किया है। वहीं पचपन जिलों के चिन्हित 25 कॉलेजों के पीएम उत्कृष्टता महाविद्यालय के रूप में उन्नयन मध्य प्रदेश में किया जा रहा है। वहीं सागर सागर में रानी अवंतीबाई लोधी विश्वविद्यालय तथा गुना में तात्या टोपे विश्वविद्यालय की स्थापना का निर्णय लिया गया है। ये मध्य प्रदेश के ये यहाँ पे मध्य प्रदेश के विश्वविद्यालय कुलपति अब कुलगुरु कहलाएंगे। जो कुलपति मध्य प्रदेश के थे विश्वविद्यालयों के, वो कुलगुरु कहलाएंगे, इतना ध्यान रखिए दोस्तों। तो आपको कमेंट करके बताना है कि मध्य प्रदेश में अभी नरेंद्र मोदी जी कहाँ पे आए थे। वहीं उन्होंने वर्चुअल रूप में शुभारंभ किया था, खरगोन में टंटैया भील विश्वविद्यालय का शुभारंभ किया था। तो आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है।
अब ये मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा के सकल नामांकन अनुपात में प्रदेश के इतिहास में पहली बार राष्ट्रीय औसत और राष्ट्रीय औसत से आगे निकल गए हैं हम लोग। वहीं सभी संभागों में मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav जी की अध्यक्षता में संभागीय स्तर की समीक्षा बैठकों का आयोजन कर स्थानीय विषयों पर तुरंत निर्णय लिए गए हैं। लोक सेवा आयोग के माध्यम से चयनित लगभग 700 उम्मीदवारों को दिए गए सरकारी नौकरी नियुक्ति के पत्र भी दिए गए हैं और अभी हाल ही में मुख्यमंत्री जी ने पटवारी परीक्षा में भी जो चयनित हुए थे उनको भी नियुक्ति पत्र देने का ऐलान किया है। जल्दी ऐलान हो जाएंगे। वैसे तत्परता दिखा रहे हैं शिक्षा के क्षेत्र में। अब आगे देखना है कि कितना कर पाते हैं। दो महीने में तो कोई जगह रोजगार के लिए निकाल नहीं पाए हैं। देखिए, तो हमारा यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और यदि आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को अभी तक यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर, ये दोस्तों लाइक शेयर करके आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं और आप हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। आपको इसी प्रकार की इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन लेके हम आएंगे दोस्तों। तो हमारा यह वीडियो देखने के लिए पुनः आपको धन्यवाद।